जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे B S Sharma Bhardwaj channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, गौ माता के अंदर तैतीस कोट देवी देवताओं का वास है। गाय को जो है साक्षात माता आदि शक्ति का स्वरूप कहा गया है। गाय को कामधेनु कहा जाता है, जो सभी कामनाओं को पूरा करने वाली है। दोस्तों, मा, माता गाय को आप जो है अगर ये वस्तु खिलाते हैं तो सभी प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं। अगर आपकी Putraprapti की, धन प्राप्ति की, नौकरी की, विवाह की कैसी भी इच्छा है, उसके लिए आपको नवरात्रि के दिनों में किसी एक दिन जो है आपको गाय माता को ही खिलाना है। दोस्तों, गौ सेवा का बहुत महत्व होता है। भगवान श्री कृष्ण ने भी स्वयं गौ सेवा करी है, इसलिए आप गाय माता को हमेशा एक बात ध्यान रखें, जब भी गाय माता के गौशाला में जाएं तो गाय माता को कुछ ना कुछ अवश्य खिलाना चाहिए। और गाय के सिर पर जो है आप हाथ फेरें, पीठ पर भी हाथ फेरें, और उस समय पर जो है गोविंदाय नमः इस मंत्र का भी जाप करते रहना चाहिए। दोस्तों, अगर आपके हाथों में कैसी भी अशुभ रेखा हो, गौ माता को आप जो है ये वस्तु खिलाते हैं तो निश्चित रूप से अशुभ रेखा शुभ दृष्टि में परिवर्तित हो जाती है। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें, गर्मी में गाय को ज्यादा गुड़ नहीं खिलाना चाहिए, क्योंकि गुड़ गर्मी कर जाता है। और नवरात्रियों में विशेष करके आपको केवल यही वस्तु खिलानी है। इस वस्तु को आप अवश्य खिलाएं। आप किसी भी नवरात्रि में खिला सकते हैं, अपनी मनोकामना बोलकर के खिलाएं। दोस्तों, इसमें चाहिए आपको कि माता रानी के नवरात्रि में आपको दो केला लेनी है और दो केला लेकर के आप जो है उन केलाओं को लें, साथ में थोड़ा सा ज्यादा गुड़ ना लें, जरा सा गुड़ लें। और जो काले छोले होते हैं, काले चने भीगे हुए होने चाहिए, पीली चने की दाल का प्रयोग ना करें, काले भीगे हुए चने लें। और उन चनों को लेकर के जो काले कच्चे चने आते हैं उनको भिगो लें और भिगो करके दो केला के साथ थोड़ा सा गुड़ हल्का सा रख करके और ये ले जाकर के आपको गौ माता को खिलाना है। और गौ माता को खिला करके गौ माता के सामने अपनी प्रार्थना बोलनी है और गाय माता के पैरों की जो नीचे की मिट्टी है थोड़ी सी लेकर के मस्तक पर स्पर्श कर लेना है। केवल नवरात्रि में किसी भी दिन आप छोले, काले छोले और गुड़ थोड़ा सा और दो केला गाय को खिला देते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी हो जाती है। दोस्तों, और कहा जाता है कि अगर विशेष रूप से अगर आप नवरात्रि में हलवा पूरी गाय को खिलाते हैं, क्योंकि माता को छोले, हलवा और पूरी अति पसंद है, अगर ये गाय माता को खिलाते हैं तो माता रानी भी प्रसन्न हो जाती है और तैतीस को देव देवताओं का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। दोस्तों, इनमें से किसी भी वस्तु को आप खिला सकते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।